आइए अब हम संक्रमण तत्वों के एक और महत्वपूर्ण गुण, चुंबकीय गुणों के विषय में जानते हैं। जैसे कि आप जानते हैं, कोई भी चुंबकीय पदार्थ चुंबकीय क्षेत्र में दो प्रकार से व्यवहार प्रदर्शित करता है। एक तो वह चुंबकीय क्षेत्र जहाँ पर अप्लाई किया जाता है, यदि उसको वहाँ पर रखा जाए तो वह चुंबकीय क्षेत्र के द्वारा प्रतिकर्षित होता है, और दूसरा उस वह जो अनुप्रयुक्त चुंबकीय क्षेत्र है वहाँ पर रखे जाने पर वह आकर्षित होता है। जब पदार्थ चुंबकीय क्षेत्र में रखे जाने पर प्रतिकर्षित होता है तो ऐसे चुंबकीय पदार्थों को हम प्रतिचुंबकीय पदार्थ डायामैग्नेटिक सब्सटेंस कहते हैं। दूसरी ओर वे पदार्थ जो चुंबकीय क्षेत्र में रखे जाने पर आकर्षित होते हैं उन्हें हम पैरा अनुचुंबकीय पदार्थ या पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस कहते हैं। और ये जो अनुचुंबकीय गुण हैं वह जब चरम पर आ जाता है, जब चुंबकीय क्षेत्र में रखे जाने पर कोई पदार्थ बहुत अधिक तीव्रता के साथ आकर्षित होता है तो उस गुण को हम लौह चुंबकत्व कहते हैं, फेरोमैग्नेटिज्म कहते हैं। और ये गुण संक्रमण तत्व की कुछ धातुओं जैसे कि लोहा, आयरन, निकिल, कोबाल्ट, इसमें हमें देखने को मिलता है। अब हम देखें कि जो अधिकांश हमारी चुंबकीय संक्रमण धातुएं हैं वह अनुचुंबकीय व्यवहार प्रदर्शित करती हैं और इसका कारण है इनमें के डी ऑर्बिटलों में उपस्थित अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की उपस्थिति। क्योंकि हम जानते हैं कि जो प्रत्येक एक इलेक्ट्रॉन एक मिनी चुंबक की भांति होता है और उसके, उसका अपना एक चुंबकीय आघूर्ण होता है। किसी भी इलेक्ट्रॉन का चुंबकीय आघूर्ण उनकी दो गतियों की वजह से उत्पन्न होता है। एक तो उसकी अपनी कक्ष पर स्वयं की गति, जिसे हम उसका चक्रण या स्पिन कहते हैं, और जिसके वजह से एक स्पिन एंगुलर मोमेंटम उत्पन्न होता है। और दूसरा होता है किसी इलेक्ट्रॉन का अपने कक्ष ऑर्बिट में उसकी गति की वजह से, जिसकी वजह से यहाँ पर ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम उत्पन्न होता है। और इस वजह से प्रत्येक इलेक्ट्रॉन का अपना एक चुंबकीय आघूर्ण होता है। यहाँ पर हम देखें कि जो संक्रमण धातुएं होती हैं उनमें इलेक्ट्रॉन के कक्षीय जो चक्रण है या कक्षीय कोणीय संवेग है उसका इनके चुंबकीय आघूर्ण में कोई महत्व नहीं होता है, कोई योगदान नहीं होता है। और तो इस वजह से जो चुंबकीय आघूर्ण ये प्रदर्शित करते हैं या चुंबकीय गुण जो प्रदर्शित करते हैं वो केवल इलेक्ट्रॉनों के चक्रण के वजह से, जो अयुग्मित इलेक्ट्रॉन हैं उनके चक्रण की वजह से जो स्पिन एंगुलर मोमेंटम उत्पन्न होता है उसकी वजह से ये चुंबकीय व्यवहार प्रदर्शित करते हैं।
और इस तरह से यदि हमें इस प्रकार इनके चुंबकीय गुण को मापना होता है या इनके चुंबकीय आघूर्ण का कैलकुलेशन करना होता है तो हम इसके लिए एक सूत्र अप्लाई करते हैं जिसे हम स्पिन ओनली, क्योंकि यहाँ पर केवल इलेक्ट्रॉन के स्पिन से अपने कक्ष, अपने अक्ष पर घूर्णन की वजह से ये उत्पन्न हो रहा है, इसलिए हम यहाँ पर प्रचक्र, प्रचक्रण केवल मात्र जो सूत्र है उसके द्वारा हम इसे निकालते हैं। और ये सूत्र होता है म्यू, जिससे चुंबकीय आघूर्ण म्यू इज इक्वल टू यहाँ पर आप root N into N plus two, इस सूत्र के द्वारा हम इसे निकालते हैं। यहाँ पर जो म्यू है वह चुंबकीय आघूर्ण को दर्शा रहा है तथा जो एन है वह अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या को दर्शाता है। और यहाँ पर हम देखें कि जो भी इसकी इकाई है, चुंबकीय आघूर्ण की जो इकाई है वह बोर मैग्नेटॉन होती है। तो इस तरह से यदि हमें किसी तत्व के में उपस्थित अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या पता हो तो हम इस सूत्र के द्वारा उसमें कितना चुंबकीय आघूर्ण पाया जाएगा इसकी, इसका मान निकाल सकते हैं। इसके बाद हम देखते हैं कि जो प्रथम संक्रमण श्रेणी है उनमें किस प्रकार से चुंबकीय आघूर्ण की प्रवृत्तियां देखने को मिलती हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं ये प्रथम संक्रमण श्रेणी और उनमें उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संख्या तथा उनके चुंबकीय आघूर्ण के मान को दर्शाता है। यहाँ पर दोनों मान दिखाए गए हैं, परिकलित मान और यहाँ पर जो प्रायोगिक रूप से मान है, प्रेक्षित मान भी यहाँ पर दर्शा रहे हैं। और हम देखेंगे कि इसमें बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है। यहाँ पर हम देखें स्कैंडियम, स्कैंडियम जो जलीय विलयन में जब ये आयनिक अवस्था में होता है तो यह S N two plus ion बनाता है। और S N two plus ion जब ये है तो इसमें जो d है थ्री डी ज़ीरो विन्यास पाया जाता है, यानी कि इसमें एक भी इलेक्ट्रॉन या अयुग्मित इलेक्ट्रॉन उपस्थित नहीं है। और इस वजह से हम देखें कि इसके चुंबकीय आघूर्ण का मान भी शून्य ही होता है। इसके बाद जलीय विलयन में हम देखें टिटेनियम, तो टिटेनियम दो प्रकार की ऑक्सीकरण अवस्थाएं प्रदर्शित करता है, ये टिटेनियम थ्री प्लस और टिटेनियम टू प्लस। तो जब हम टिटेनियम थ्री प्लस के का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास देखते हैं तो हम देखेंगे कि इसमें कि थ्री डी वन, इसके जो डी ऑर्बिटल है उसमें एक इलेक्ट्रॉन अयुग्मित पाया जाता है और इस एक अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की वजह से इसमें चुंबकीय आघूर्ण देखा जाता है जिसका मान काफ़ी कम 1.73 बोर मैग्नेटॉन होता है। इसके बाद इसकी जो दूसरी ऑक्सीकृत अवस्था है यानी कि टिटेनियम टू प्लस, इसमें हम देखें कि इसके पास थ्री डी टू इलेक्ट्रॉन होते हैं और दो इलेक्ट्रॉन अयुग्मित अवस्था में उपस्थित हैं। इसकी वजह से इसके चुंबकीय आघूर्ण का मान कुछ ज़्यादा हो जाता है और यह 2.84 बोर मैग्नेटॉन के लगभग होता है।
इसी तरह से हम आगे बढ़ते जाएं, वेनेडियम टू प्लस में देखें तो उसमें तीन अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है, इसलिए उसके चुंबकीय आघूर्ण का मान आप देख सकते हैं यह 3.87 के लगभग हो गया है। इसी तरह से हम क्रोमियम में देखें तो इसमें चार अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होते हैं। इसके बाद हम देखें जो आप देख सकते हैं कि क्रोमियम का जो बोर इसमें चुंबकीय आघूर्ण का मान है ये 4.90 बोर मैग्नेटॉन है। इसके बाद देखें कि मैग्नीज मैग्नीज टू प्लस आयन जब बनाता है तो इस अवस्था में इसके पास सर्वाधिक पाँच अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होते हैं और इस वजह से हम देखें कि श्रेणी में सबसे अधिक जो चुंबकीय आघूर्ण है वह मैग्नीज का ही दिखाई देता है और यह होता है 5.92 बोर मैग्नेटॉन के लगभग। इसके बाद हम देखें क्योंकि मैग्नीज के बाद फिर इलेक्ट्रॉनों की डी ऑर्बिटल्स में पेयरिंग होनी शुरू हो जाती है और इसलिए अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्रमशः कम होती जाती है और इसी तरह जो चुंबकीय आघूर्ण का मान है वह भी क्रमशः कम होता जाता है। आयरन के लिए इसका मान, क्योंकि इसमें चार ही इलेक्ट्रॉन अयुग्मित बचते हैं इसलिए ये 4.90 हो जाता है। कोबाल्ट के लिए 3.87 है, निकल के लिए ये 2.84 हो जाता है। फिर इसके बाद कॉपर में हम देखें तो इसमें सिर्फ एक अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होती है, वो भी इसकी सी you two plus अवस्था में, तो यहाँ पर ये 1.73 हो जाता है। जबकि जेड एन टू प्लस में जैसे कि आप जानते हैं इसमें थ्री डी टेन विन्यास होता है और इसमें एक भी अयुग्मित इलेक्ट्रॉन नहीं होता है, इस वजह से इसके चुंबकीय आघूर्ण का मान शून्य होता है। तो इस तरह से स्पष्ट है कि यहाँ पर जो चुंबकीय आघूर्ण का मान है तत्वों के जलीय विलयन में इनके आयनों का जो चुंबकीय गुण है वह इनमें उपस्थित अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों तथा उसके चक्रण की वजह से उत्पन्न होता है। इस तरह से यदि हमें चुंबकीय किसी भी तत्व में अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या पता हो तो हम उसके चुंबकीय आघूर्ण की गणना सूत्र के द्वारा कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर हम एक प्रश्न लेते हैं, दिया गया है परमाणु क्रमांक 25 वाले एक द्विसंयोजिक आयन, है ना, यहाँ पर परमाणु क्रमांक बता दिया गया है तथा उसका उसका ऑक्सीकृत अवस्था बता रहा है कि यह द्विसंयोजी आयन है, इसके चुंबकीय आघूर्ण की गणना करनी है आपको। तो हम जानते हैं कि जब किसी भी तत्व का परमाणु क्रमांक यदि 25 है तो उसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास जब होगा तो उसमें हम देखेंगे कि d में पाँच इलेक्ट्रॉन होंगे, प्रत्येक में एक एक इलेक्ट्रॉन होगा और s में दो इलेक्ट्रॉन होंगे। और जब यह, क्योंकि इसमें द्विसंयोजी बताया गया है, इसका मतलब है कि इसके दो इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेंगे, यानी कि ये एम टू प्लस ऑक्सीकृत अवस्था में होगा। और इस स्थिति में ये जो S के दो इलेक्ट्रॉन हैं, फोर एस के दो इलेक्ट्रॉन बाहर निकल जाएंगे और इस तरह से जो इसका विन्यास हो जाएगा वो होगा थ्री डी फाइव। तो इस तरह से अब हम देखें कि यहाँ पर इलेक्ट्रा अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या पाँच है और इसे हम सूत्र में अप्लाई कर देते हैं। तो यहाँ पर चुंबकीय आघूर्ण mu is equal to root N की जगह हम पाँच रखते हैं, फिर ब्रैकेट के अंदर एन प्लस टू, यहाँ पर भी फाइव प्लस टू हम रखते हैं। तो यहाँ पर देखिए five plus two is equal to seven हो जाएगा, सेवन इंटू फाइव करेंगे तो हमें थर्टी फाइव यानी कि रूट थर्टी फाइव हमें मिलेगा। और रूट थर्टी फाइव इसका परिणाम यहाँ निकालें तो हमें प्राप्त होगा five point nine two Bohr magneton. तो इस तरह से सूत्र के द्वारा हम उसमें, उसके में उपस्थित चुंबकीय आघूर्ण का परिकलन कर सकते हैं। इसी तरह से एक और सवाल हम लेते हैं जो कि कुछ अलग ढंग से पूछा जा रहा हो। जैसे प्रश्न दिया गया है एफ ई एक्स प्लस, यहाँ पर देखिए आयरन बताया दिया गया है, लेकिन इसकी जो ऑक्सीकृत अवस्था है, है ना, उसमें एक्स दिया हुआ है और यह आयन के चुंबकीय आघूर्ण का मान रूट थर्टी फाइव है, ये आपको बता दिया गया है, चुंबकीय आघूर्ण बता दिया गया है। अब यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि यहाँ पर जो x plus लिखा गया है आयरन के ऊपर, तो x की का मान आपको निकालना है। तो इस तरह से फिर से हम इसी सूत्र का उपयोग करते हैं, क्योंकि चुंबकीय आघूर्ण का मान हमें दिया हुआ है तो वहां पर हम म्यू की जगह पर रूट थर्टी फाइव लिख देते हैं। Is equal to हम यहाँ पर रूट, यहाँ पर अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या देखते हैं। यहाँ पर हमें क्योंकि आयरन दिया हुआ है तो आयरन में हम देखें आयरन का जो परमाणु क्रमांक है वो 26 होता है और जब हम इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करते हैं तो इसे three d six four S two विन्यास सामान्य अवस्था में ग्राउंड स्टेट में हमें मिलता है। तो इस तरह से सूत्र में क्योंकि बोर मैग्नेटॉन का मान यहाँ पर दिया हुआ है तो हम यहाँ लिख लेते हैं रूट थर्टी फाइव। अब इसके बाद हम लिखते हैं is equal to root, अब यहाँ पर एन तथा एन प्लस टू दिया हुआ है तो हम यहाँ पर n पे वो नंबर डालकर ये पता लगाएंगे कि कौन सा नंबर n की जगह हम रखें तो उससे जो बोर मैग्नेटॉन का जो चुंबकीय आघूर्ण का मान है वह रूट थर्टी फाइव प्राप्त हो जाए। तो हम देखेंगे कि यदि यहाँ पर फाइव रखते हैं तो five plus two is equal to seven into five करेंगे तो यहाँ पर हमें thirty five root thirty five प्राप्त हो जाएगा, यानी कि यहाँ से हमको n की वैल्यू पता हो गई है। अब n की वैल्यू यहाँ पर फाइव है, तो अब हम इससे आयरन की ऑक्सीकृत अवस्था पता कर सकते हैं। यहाँ चलिए देखते हैं कि हम जानते हैं आयरन, इसका परमाणु क्रमांक होता है 26 और इस परमाणु क्रमांक 26 के समय जब इसका विन्यास होता है वह है three d six four S two. और यहाँ पर हम देखें कि केवल चार ही अयुग्मित इलेक्ट्रॉन उपस्थित है डी ऑर्बिटल में। तो इस तरह से हम यदि फोर एस के दो इलेक्ट्रॉन निकाल दें और फोर यहाँ पर d के थ्री डी के एक इलेक्ट्रॉन निकाल दें तो उस अवस्था में इसके पास पाँच अयुग्मित इलेक्ट्रॉन बचेंगे। तो इस तरह से हमने तीन इलेक्ट्रॉन बाहर निकालने पर यहाँ पर हमें एफ ई में जो का जो डी ऑर्बिटल है उसमें पाँच इलेक्ट्रॉन बचते हैं। तो इस तरह से यहाँ पर हम जान सकते हैं कि आयरन यहाँ पर थ्री प्लस ऑक्सीकरण अवस्था में होगा। तो इस तरह से प्रश्नों को किसी भी तरह से पूछा जाए, हम यहाँ पर सूत्र का उपयोग करके उसमें कौन सी ऑक्सीकृत संख्या है ये पता लगा सकते हैं, या फिर यदि चुंबकीय आघूर्ण का मान दिया गया हो तो वहाँ पर हम अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या ज्ञात कर सकते हैं। यदि अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या दे दी गई हो तो हम वहाँ पर चुंबकीय आघूर्ण का मान निकाल सकते हैं। आइए अब हम संक्रमण तत्वों के एक और महत्वपूर्ण गुण को जानते हैं, वह है जलीय विलयन में रंगीन आयन बनाना। जैसे कि आप देख सकते हैं विभिन्न संक्रमण तत्वों के जलीय विलयन भिन्न-भिन्न रंगों के होते हैं और इनमें उप, इस आयनिक अवस्था में जो रंग का पाया जाना है वह इसमें उपस्थित अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की वजह से होता है। और ये, ये जो अयुग्मित इलेक्ट्रॉन हैं वह डी ऑर्बिटलों में एक निम्न ऊर्जा स्तर से उच्च ऊर्जा स्तर में जब जाते हैं और जब उच्च ऊर्जा स्तर से निम्न ऊर्जा स्तर पर लौटते हैं तो उस समय एक ये निश्चित तरंग दैर्ध्य की ऊर्जा को निष्कर्षित करते हैं और जिस तरंग दैर्घ्य से की ऊर्जा को वो निष्कर्षित करते हैं उसी से जुड़े हुए रंग के ये दिखाई देते हैं। और इस जो प्रक्रिया है इस प्रक्रिया को कहा जाता है D D transition, D D संक्रमण। इसके अलावा एक और कारण होता है जिनमें कि अयुग्मित इलेक्ट्रॉन उपस्थित नहीं होते हैं, ऐसे यौगिक भी हैं लेकिन उनमें रंग पाया जाता है। तो इसका जो कारण है वह चार्ज ट्रांसफर स्पेक्ट्रा, इसका दूसरा कारण बताया जाता है। तो आइए हम इसे समझते हैं। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि जो डी ऑर्बिटल है वो पाँच डी ऑर्बिटल होते हैं, लेकिन जब हम इसकी संरचना देखते हैं तो हम इन पांचों डी ऑर्बिटलों को दो सेट में डिवाइड करते हैं। एक जो सेट होता है वो होता है नॉन एक्सियल सेट, इसमें तीन आपके ऑर्बिटल्स आते हैं। ये वो ऑर्बिटल्स होते हैं जिनके लोब, चारों लोब ये जो अक्ष है, एक्सिस है, उनके बिटवीन मध्य में पाए जाते हैं। और ये तीन लोब होते हैं, यहाँ पर आप देखिए डी एक्स वाई जिसके लोब्स हैं एक्स और वाई एक्सिस के बीच में है। इसी तरह से यहाँ पर डी एक्स जेड यहाँ पर, तो उसके इनके जो d ऑर्बिटल के लोब होंगे वो एक्स एक्सिस और जेड एक्सिस के मध्य में होंगे। और इसी तरह से जो तीसरा होगा वो डी वाई जेड, इसके लोब होंगे वह जेड और वाई एक्सिस के मध्य में होते हैं। और इन तीनों d ऑर्बिटलों के सेट को हम टी टू जी सेट कहते हैं। इसी तरह से बाकी के जो दो d ऑर्बिटल्स होते हैं उनमें से एक d ऑर्बिटल जो होता है वो उसके लोब एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के ऊपर उपस्थित होते हैं और इसीलिए इस प्रकार का ये जो d ऑर्बिटल होता है उसे हम d x square y square कहते हैं। और जो एक पांचवें नंबर का जो ऑर्बिटल है उसमें जो उसके दो लोब तो जेड एक्सिस के ऊपर होते हैं और इसके जो दो लोब हैं वो रिंग के रूप में उपस्थित होते हैं तथा जो एक्स वाई एक्सिस होती है सर्फ प्लेन उस पर ये पाए जाते हैं। तो इस तरह से इसका जो नाम होता है वो होता है डी जेड का स्क्वायर। और ये जो एक्सियल सेट हैं, है ना, जिनमें कि लोब एक्सिस के ऊपर पाए जाते हैं, इन्हें हम ईजी सेट कहते हैं। तो ये जो पांच भिन्न भिन्न ऑर्बिटल्स हैं, जब कोई परमाणु संक्रमण तत्व आइसोलेटेड स्टेट में विलगित अवस्था में होता है तो उस समय यहाँ पर ये पांचों d ऑर्बिटलों की ऊर्जा समान होती है, अर्थात ये डीजनरेट होते हैं। लेकिन जब ये संक्रमण तत्व संकुल का निर्माण करते हैं, यौगिक का निर्माण करते हैं, कॉम्प्लेक्स कंपाउंड का निर्माण करते हैं, उस समय भिन्न भिन्न प्रकार के लिगेंड्स के प्रभाव की वजह से इनके पांचों जो d ऑर्बिटल्स हैं इनकी ऊर्जा में परिवर्तन हो जाता है। इनमें से कुछ की ऊर्जा कभी तो टी टू जी सेट की ऊर्जा जो सामान्य ऊर्जा है, जो औसत ऊर्जा है जिसे हम बेरी सेंटर कहते हैं, उससे अधिक हो जाती है। और कभी जो ईजी सेट है उसकी ऊर्जा कम हो जाती है, या कभी ऐसा होता है कि ईजी सेट की ऊर्जा अधिक हो जाती है और टी टू जी सेट की ऊर्जा कम हो जाती है। और इस स्थिति में इस स्थिति में जब हम इस जलीय विलयन में ऐसे आयनों को जो कि जिनके जो d ऑर्बिटल है वो दो भागों में विपाटित हो गए हैं, ऊर्जा के दो स्तरों में बट गए हैं, तो वहाँ पर यदि निम्न ऊर्जा स्तर पर कोई अयुग्मित इलेक्ट्रॉन उपस्थित होता है तो इस स्थिति में जब इस पर कोई लाइट डाली जाती है, प्रकाश डाला जाता है, तो वो उस प्रकाश से किसी एक निश्चित तरंगदैर्घ्य की ऊर्जा को अवशोषित कर लेते हैं। अब जब ये ऊर्जा को अवशोषित कर लेते हैं तो उनकी ऊर्जा ज़्यादा हो जाती है और इस वजह से अब ये अपने निम्न स्तर पर नहीं रह पाते और ये कूदकर जंप करके उच्च ऊर्जा स्तर पर चले जाते हैं।
लेकिन ये वहाँ पर अस्थाई होते हैं और बहुत ही कम समय 10 की घात ऋण आठ सेकंड तक ही वहाँ पर रुकते हैं और पुनः वापस ये अपने निम्न ऊर्जा स्तर पर आते हैं। लेकिन जब उर, निम्न ऊर्जा स्तर पर आते हैं तो उस समय उसी अनुपात में ऊर्जा को वो निष्कासित करते हैं और इस, इसके लिए वो एक निश्चित तरंग दैर्घ्य की ऊर्जा को निष्कासित करते हैं। और हम जानते हैं प्रत्येक तरंग दैर्घ्य जो है कि विकिरणें हैं उससे एक रंग जुड़ा हुआ होता है। तो ये जिस तरंग दैर्घ्य की के समान ऊष्मा को निष्कर्षित करते हैं उसी तरंग से जुड़े हुए रंग को ये प्रदर्शित करते हैं। और जो आयन है, जलीय विलयन है, आयन का जलीय विलयन हमें उस रंग का दिखाई देता है। और ये हम देखेंगे कि ये जो निष्कर्षित जो जो प्रकाश का रंग होता है वह अवशोषित प्रकाश के रंग का पूरक ही होता है। इसे हम यहाँ पर कॉम्प्लीमेंट्री कलर साइकिल के द्वारा इसे हम जान सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये कॉम्प्लीमेंट्री कलर व्हील जिसे सी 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 भी कहते हैं दिख रहा है। इससे देखकर हम आ, समझ सकते हैं कि यदि आ, कोई आयन यहाँ पर रेड कलर को एब्जॉर्ब करेगा, अवशोषित करेगा, तो वह ग्रीन कलर का दिखाई देगा, क्योंकि जब वो रेड कलर से संबंधित तरंग दैर्घ्य की विकिरणों को अवशोषित करेगा तो वो जब उच्च ऊर्जा स्तर से निम्न स्तर पर आता है तो वह ग्रीन हरे रंग से संबंधित जो तरंग दैर्घ्य है उतनी ऊर्जा को वो उत्सर्जित करता है। तो इसका तरह से हम देखें यदि वो वायलेट कलर को एब्जॉर्ब करता है तो वो येलो कलर का दिखाई देगा, यदि वो ब्लू कलर को एब्जॉर्ब करता है तो वह ऑरेंज कलर का दिखाई देगा। तो इस तरह से हम जो चार्ज यहाँ पर हम देखें कि डी डी ट्रांजिशन के द्वारा हम इनके जो आयन है जलीय विलयन में इनके कलर को प्रदर्शित करने को समझ सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर हम समझ सकते हैं कि यहाँ पर जो रंग प्रदर्शित कर रहे हैं इसके लिए भी अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों का होना अति आवश्यक है। जैसे कि हम यहाँ पर प्रथम संक्रमण श्रेणी के तत्वों के में देखें तो scandium three plus, scandium three plus जिसमें कि थ्री डी शून्य जो इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है, और हम देखेंगे कि इसका जो जलीय विलयन होता है वह रंगहीन होता है, क्योंकि अयुग्मित इलेक्ट्रॉन उपस्थित नहीं है, और जब अयुग्मित इलेक्ट्रॉन उपस्थित नहीं होंगे तो यहाँ पर डी डी ट्रांजिशन भी नहीं होगा और इस वजह से यहाँ पर रंग उपस्थित नहीं होगा। इसी तरह से हम टिटेनियम फोर प्लस आयन को लें तो यहाँ पर इसका विन्यास भी थ्री डी ज़ीरो होता है और इसलिए यह भी रंगहीन होता है। ये लेकिन यदि हम टिटेनियम टू प्लस को देखें तो टिटेनियम टू प्लस में हमने देखा कि थ्री डी वन विन्यास होता है और इसमें एक अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की उपस्थिति की वजह से यह हमें नीले लोहित रंग का दिखाई देता है। इसी तरह से वेनेडियम फोर प्लस आयन है, इसमें भी एक इलेक्ट्रॉन उपस्थित होता है और यह भी नीले रंग का होता है। वेनेडियम थ्री प्लस आयन ले, जिसमें कि यहाँ पर दो अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होते हैं और इस वजह से यह हरे रंग का होता है। इसी तरह से वेनेडियम थ्री प्लस आयन, यहाँ पर वेनेडियम टू प्लस आयन हम लें तो यहाँ पर तीन अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होते हैं और यह यहाँ पर बैगनी रंग का होता है। तो यहाँ पर हम एक चीज और देख रहे हैं कि जो वेनेडियम टू प्लस आयन है, यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जो वेनेडियम थ्री प्लस आयन है उसमें दो अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है और इसका रंग हरा है, जबकि वेनेडियम टू प्लस आयन जिसमें कि तीन अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है उसका रंग बैगनी है। तो इससे एक बात और स्पष्ट होती है कि जो इनकी उच्च ऑक्सीकृत अवस्था होती है उस समय इसमें इनमें जो रंग होते हैं वो गहरे होते हैं। यानी कि जब कोई भी जो संक्रमण तत्व अपनी आयनिक अवस्था में उच्च ऑक्सीकृत अवस्था में होता है उस समय वह अधिक गहरे रंग का दिखाई देता है। और इसका कारण इस तरह से फजान्स रूल के आधार पर भी समझ सकते हैं, क्योंकि हम जानते हैं कि जब भी किसी तत्व में उच्च ऑक्सीकरण अवस्था होती है यानी कि उसमें आयनों की संख्या अधिक होती है, उतनी ही वो जो आयन होगा उसकी साइज छोटी होती है। और जब आयन की साइज छोटी होती है तो उस कंपाउंड में, यौगिक में कोवलेंट कैरेक्टर ज़्यादा आता है। और इसलिए हम जानते हैं कि अधिकांश जो कोवलेंट यौगिक कंपाउंड होते हैं वो रंगीन होते हैं, जबकि हम देखेंगे कि जो आयनिक कंपाउंड होते हैं वो प्रायः सफ़ेद या रंगहीन होते हैं। तो इस तरह से भी हम इनके जो एक ही तत्व की भिन्न-भिन्न ऑक्सीकरण अवस्थाओं में इनके जो भिन्न-भिन्न रंग दिखाई दे रहे हैं उसके उसे भी हम समझ सकते हैं। जिनकी निम्न ऑक्सीकरण अवस्था में ये हल्का रंग प्रदर्शित करते हैं, जबकि उच्च ऑक्सीकरण अवस्था में ये गहरा रंग प्रदर्शित करते हैं। अब यहाँ पर यदि प्रश्न दिया हो, जैसे कि यहाँ पर कुछ तत्वों के आयनों को दिया गया है, जैसे titanium three plus ion, iron three plus ion, manganese two plus ion तथा zinc two plus ion, copper one plus ion तथा क्रोमियम सिक्स प्लस आयन। और इसमें यदि पूछा जाए कि इसमें से कौन रंगी, रंगीन होगा और कौन रंगीन नहीं होगा, तो यहाँ पर हम देखें कि इनका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हमें देखना होगा कि इनमें किसमें अयुग्मित इलेक्ट्रॉन उपस्थित हैं। तो यहाँ पर हम देखें टिटेनियम थ्री प्लस आयन में एक अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होता है, आयरन थ्री प्लस आयन में पांच अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होते हैं, मैग्नीज टू प्लस आयन में यहाँ पर हम देखें पांच अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होते हैं। लेकिन तो ये जो सभी हैं वास्तव में प्रायोगिक तौर पर हम देखें तो ये रंगीन दिखाई देते हैं। और यहाँ पर हम देखें कि जिंक टू प्लस आयन, इसमें थ्री डी टेन विन्यास होता है, जबकि कॉपर वन प्लस में यहाँ पर भी थ्री डी टेन विन्यास होता है तथा क्रोमियम सिक्स प्लस यहाँ पर भी थ्री डी टेन विन्यास होता है। तो यहाँ पर हम देखें कि अयुग्मित इलेक्ट्रॉन उपस्थित नहीं है, वो रंगहीन होते हैं। तो इस तरह से यहाँ पर स्पष्ट होता है कि जो संक्रमण धातुओं के आयन हैं उनके जलीय विलयन में रंग क्यों प्रदर्शित होता है, वह इनमें उपस्थित अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की उपस्थिति की वजह से है, क्योंकि अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों के उपस्थित रहने से ही यहाँ पर डी डी ट्रांजिशन होगा, जिसकी वजह से कलर उत्पन्न होते हैं। अब हम कुछ उदाहरण लेते हैं, जैसे कि पोटेशियम परमैंगनेट, पोटेशियम डाइक्रोमेट तथा यहाँ पर हम देखें फेरी फेरोसाइनेट। ये ऐसे कंपाउंड्स हैं जो कि रंगीन होते हैं, जैसे कि पोटेशियम परमैंगनेट ये पिंक कलर का होता है, पोटेशियम डाइक्रोमेट ये नारंगी ऑरेंज कलर का होता है तथा यहाँ पर फेरी फेरोसाइनेट है यह प्रशियन ब्लू कलर का होता है। तो इस तरह से, लेकिन जब हम इनका विन्यास देखते हैं, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास देखते हैं, यहाँ पर जो मैग्नीज है उसका विन्यास थ्री डी टेन है तथा क्रोमियम का विन्यास भी हम देखें पोटेशियम डाइक्रोमेट में यह थ्री डी टेन है तथा यहाँ पर आयरन का भी जो विन्यास हम देखें तो वह जो एफ ई टू प्लस का है वह भी थ्री डी टेन है। तो इस स्थिति में हम देखें कि यहाँ पर अयुग्मित इलेक्ट्रॉन उपस्थित नहीं है, लेकिन फिर भी ये कलर प्रदर्शित करते हैं। तो इनके कलर प्रदर्शित करने को हम दूसरे तरीके से समझाते हैं और उसे कहते हैं हम चार्ज ट्रांसफर स्पेक्ट्रा। इसमें यह माना जाता है कि यहाँ पर एक ही अणु में, जैसे हम यहाँ पर मैग्नेट आयन का उदाहरण लेते हैं, M N O four minus, यहाँ पर हम देखें कि जो मैग्नीज है उसकी ऑक्सीकरण अवस्था प्लस सेवन है, जबकि ऑक्सीजन की ऑक्सीकरण अवस्था यहाँ पर माइनस टू है। यहाँ पर ऑक्सीजन में से एक इलेक्ट्रॉन अल्प समय के लिए मैग्नीज के पास, मैग्नीज जो एम सेवन प्लस आयन है वहाँ पर चला जाता है और इस वजह से यहाँ पर इस जो मैग्नीज है वो कुछ समय के लिए इसकी जो ऑक्सीकृत अवस्था है वो परिवर्तित हो जाती है, लेकिन यह इलेक्ट्रॉन कुछ ही समय में, कुछ ही सेकंड में वापस पुनः वह ऑक्सीजन के पास चला जाता है। और इस स्थिति में हम देखें कि जब ऑक्सीजन में से इलेक्ट्रॉन मैग्नीज आयन के पास आता है तो उस समय यह एक निश्चित तरंग दैर्घ्य की ऊर्जा को अवशोषित करेगा और दूसरी ओर जब यह वापस जाएगा तब भी यह निश्चित तरंग दैर्घ्य की जो विकिरण है उसे वह उत्सर्जित करता है। और इस तरह से यहाँ पर इलेक्ट्रॉनों के ऊर्जा को अवशोषित करने तथा उसकी पूरक ऊर्जा को यहाँ पर उत्सर्जित करने की वजह से ये यौगिक हमें रंगीन दिखाई देते हैं। और इस तरह से हम देखें कि ये, अ, जो हाई ऑक्सीडेशन स्टेट है, है ना, यहाँ पर, अ, तब भी, तभी यह कलर हमें दिखाई देता है।